जय गुरु जी संगत जी। संगत जी, कल मेरी एक फ्रेंड के ड्रीम में guruji आए और उनको कुछ मैसेज भी दिया। ड्रीम में मेरी फ्रेंड पहले guruji को नहीं मानती थी और वो माता रानी जी की भगत थी। उन्होंने मुझे बताया कि guruji उनको कह रहे थे कि अगर कल्याण कराना है तो bade mandir आना। फिर guruji ने उनको कहा, आपने मेरा एक काम भी करना है। उन्होंने पूछा कि क्या करना है guruji? guruji ने कहा, आपने मेरा मैसेज एक संगत तक पहुंचाना है। guruji ने बोला कि एक आंटी हैं जिनको मैंने कुछ बातों से दूर रहने के लिए कहा है, क्योंकि उनका खराब टाइम चल रहा है। वो पूरी तरह मेरी बातों को नहीं मानती हैं और वो अपने टेस्ट में फेल हो गई हैं। मैं उनसे नाराज हूँ और मैंने उनको सजा भी दी है। उनको आप कह देना कि अगर वो मेरी सच्ची संगत बनना चाहती हैं तो मेरी एक एक बात को याद रखें और उनको माने। सा-, साथ ही उन आंटी को ये भी कहना कि वो बात हमेशा याद रखे, जो भी मैंने उनके पिछले जन्म या अगले जन्म की बातें बताई हैं वो किसी के साथ कभी भी शेयर नहीं करनी है। और आज मैं उनके सारे डाउट क्लियर करना चाहता हूँ। वो आंटी उन अंकल के साथ लड़ती हैं जिसके साथ उनका जन्म जन्म का रिश्ता है। उनको पता है कि ये अंकल कौन हैं। उन आंटी ने पांच जन्म पहले अरदासें करके इन अंकल को मेरे से मांगा था और ब्लेसिंग भी ली थी कि हर जन्म इन अंकल के साथ ही इनकी शादी हो।
मगर इन आंटी ने अपने पिछले जन्म में इन अंकल को धोखा दिया, इसीलिए ये दोनों इस जन्म में अलग हो गए हैं। वो आंटी इस जन्म में भी उन अंकल की बेकदरी कर रही हैं, जो ठीक नहीं है। मैंने इन दोनों की सोल को जोड़ कर रखा है। ये दोनों एक दूसरे के लिए माता पिता भी हैं और हस्बैंड वाइफ भी हैं और हर तरह का रिश्ता है इन दोनों का एक दूसरे के साथ। ये दोनों जिस रिश्ते में रहना चाहते हैं वो रह सकते हैं। इनको पूरा बख्शा हुआ है। जब मैं दो सोल को जोड़ देता हूँ तो उनको मोक्ष देकर अपने पास ले आता हूँ। तो इन दोनों को अगला जन्म नहीं मिलना, क्योंकि मैं दोनों को मोक्ष देकर अपने पास ले आऊंगा। अगर वो आंटी उन अंकल के साथ अपनी सोल का कनेक्शन फील करना चाहती हैं तो उनकी फिंगर में अपनी फिंगर मिला के उनका हाथ पकड़ें, उनको एक वाइब्रेशन फील होगी। फिर क्या पता वो भी जाग जाएं। उन आंटी को भी अपना पिछला जन्म याद आ जाए। फिर गुरुजी ने कहा, उन आंटी को उन अंकल पे गुस्सा नहीं करना चाहिए। वो अंकल दिल दिल के अच्छे हैं, उनका ख्याल रखा करें। वो दिल से छोटे बच्चे जैसे हैं। और संगत जी ये बोलकर गुरुजी हवा में उड़ते हुए गायब हो गए। जब मेरी फ्रेंड ने मुझसे bade mandir जाने को कहा तो मैं हैरान हो गई, क्योंकि मैं अपनी फ्रेंड को दो साल से bade mandir चलने को कहती रहती थी, लेकिन वो मना कर देती थी और गुरुजी ने उसे एक बार में ही बुला लिया। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।
जय गुरु जी संगत जी। संगत जी गुरु जी की आज्ञा से एक सत्संग शेयर कर रही हूँ, क्योंकि गुरु जी की आज्ञा के बिना कोई सत्संग नहीं जा सकता, bade mandir नहीं जा सकता। संगत जी गुरु जी की आज्ञा के बिना पत्ता भी नहीं हिल सकता। सत्संग में किसी को इनवाइट नहीं किया जाता। ये तो रूह की भूख है। गुरु प्यारी संगत खुद ही पहुंच जाती है जब गुरु जी का बुलावा होता है। वो घर बहुत कर्मों वाला होता है। यहाँ गुरु जी की प्यारी संगत के पैर पड़ते हैं। पता नहीं होता गुरु जी किस रूप में आ जाएं। गुरु जी भी उसी से प्यार करते हैं जो संगत का आदर करते हैं, क्योंकि गुरु जी अपनी संगत को बहुत प्यार करते हैं। गुरु जी की आज्ञा के बिना कोई नहीं आता। गुरु जी का हुक्म होता है सत्संग पर जाओ तो ही संगत जी आती हैं। गुरु जी की आज्ञा से ही सत्संग लिखा जा रहा है, वरना हमारी क्या औकात है कि हम सत्संग शेयर करें। मेरी आप सबसे हाथ जोड़कर विनती है, गुरु जी की संगत का आदर करिए। गुरु जी का ही हुक्म है। जय गुरु जी। गुरु जी का हर पल शुक्राना। जय गुरु जी संगत जी। जरा सोचो, गुरु जी ने आपको ही क्यों चुना है? चाहे लाख बुराइयां हों आप में, मगर कुछ ऐसी खूबियां जरूर होंगी जो संसार के करोड़ों लोगों में नहीं है। इसीलिए आप बहुत ही किस्मत वाले हैं जो गुरु जी ने आपकी कमियों को नज़रअंदाज करके आपको सीने से लगाया है, जिससे हमारी दिशा और दशा दोनों बदली हैं। जय गुरु जी। गुरु जी का हर पल शुक्राना।
जय गुरु जी संगत जी। इस संसार में गुरु जी की भक्ति से बढ़कर कोई और भक्ति नहीं है। गुरु जी ही हमारे लिए संजीवनी बूटी हैं। यह अमर जीवन देने वाली बूटी हैं, जिससे हम जन्मों जन्मों की मैल को उतारकर निर्मल हो जाते हैं। जय गुरु जी। गुरु जी का हर पल शुक्राना।